प्यारे बच्चों, आर्थी एजुकिसिन हवान्सुर की ओनलाइन क्लास में आपका स्वाबत है। बेटा आखरी चट्रा रचना सुरू हो चुकी है जिसमें हमने जिवन परीचर पार्ट परीचर पढ़ लिया है, आपने नोट बुप में नोट भी कर लिया होगा, आपने भी पढ़ा होगा, तो आज हम आखरी चट्रा रचना सुरू कर रहे हैं, जिसमें पेज नमबर आप वयासी अपने किताब का पेज नमर वयासी निकाल लिए और ध्यान से देखिए कन्या कुमारे सुनहेले यनि सुनहेरे सूरियोदे और सूरियास्त की घूमी देखिए कन्या कुमारी क्या कहलाती है इतियास में सुनहेरे और सूर्यास की क्या कही जाती है गूमी कही जाती है तो एक सब्सक्रा है सूर्य उद्य यहीं सूर्य का उद्य होता और सूर्यास होता है सूर्य का छिप आस्तर संदीर चिप करें दिये सूर्य भैने उद्य सूर्यास की क्या हुआ सूर्य धने उधर कौन संदी है घुर्ण स्वर संदी ठीक है तो कन्यक उमारी सुनहेरे सूर्य उधर सूर्याथ की क्या कहलाती है भूमी कहलाती है केप होटल के आगी बने बाख टैंक के बाई तरब समुद्र के अंदर से उभरी उब्री कार्थ होता है निकली उब्री कार्थ क्या होता है निकली स्या कार्थ होता है काली स्या सब्द कार्थ क्या होता है काली नी उब्री वुई काली चट्टानों में से नी बहुत सी चट्टाने उब्री वी थी निकली वी थी चट्टानों में से एक चट्टान पर खड़ा होकर मैं, मैं कौन लेखा देर तक भारत की इस्थलभाग की आखरी चट्टान को देखता रहा प्रस्ट मुमी आधार में कन्याक मारी की मंदिल की लाल और सफेद जो लकीरे थी वो चमंक रही थी ऐसा लेखर ने देखा प्रारम में अरबसागर, हिंदमासागर, बंगाल की खाड़ी इन तीनों के संगम इस्थलसीव है चट्टान जिस पर कभी स्वामी विवे का नन्ने क्या लगाई थी समाधी देखे अरबसागर, हिंदमासागर, बंगाल खाड़ी जो हैं तीनों से घिरी हुई थी वो चट्टान और उस चट्टान पर किसी समय स्वामे विवे का रणने क्या लगाई थी समाधी लगाई थी हर तरफ से पानी की मार हर तरफ से यह तीनों तरफ से अरबसागर, ठीक है, हिंदमासागर, बंगाल की खाड़ी हर तरफ से पानी की मार सहती हुई, सहती का मतलब सहन करती हुई, जेलती हुई, स्वेम भी, स्वेम को चट्टान, समाधी इस्तित्ती लग रही थी देखी तीनों तरब से पानी का बहाव लगातार था और तीनों तरब से वह चटान पानी की मार सहर रही थी क्योंकि एक लहर के बाद दूसरी लहर उठ रही थी प्रते एक लहर उस चटान से टक्रा रही थी तो वह चटान भी ऐसी लग रही थी जैसे उस चटान ने साक्षा क यहनि काली चट्टानों से टक्रा रही थी। उस समय बल खाती लहरे, रास्ते की नुकिली चट्टानों से कट्ती हुई आती जिससे उनके उपर चूरा बुंदों की क्या बंजाती जाले। देंकि चूरा बुंदों की जाले कैसी बनती कि जब कोई भी लहर एक लहर की बाद दूसरी लहर प्रतेक लहर चटान से टकराती है तो टकरान की बाद वहाँ जलकी छोटी छोटी बुंदे बन जाती है ठीक है उनको ही चूरा बुंदे कहा गया है चूरा का मतलब क्या होता है चुन होता है, बारी, जिसको हम सुख्स में कहते हैं, जिसको हम महीन कहते हैं तो एक लेहर के बाद दूसरी लेहर जैसे उट रही थी पर दिएक लेहर चट्टानों से टक़राती हुई, जब आगे की और बढ़ रही थी तो वहां, जिस भी चटान स्क ख?, रही थी, वहां चूरा बूंदों की एधी जालिया बन जाती थी, मैं देख रहा था, मैं कौन, लेखर मॉंक्ना की, जी खड विस्तार को सक्ति का विस्तार और विस्तार की सक्ति का रहा है क्योंकि समुद्र का जो स्वभाव है कि एक लहर के बाद दूसरी लहर का उपना स्वभाव उसकी विस्ता है ठीक है एक लहर के बाद दूसरी लहर दूसरी के बाद तीस परकार से लहरे लगातर उठती रहती है क देख रहा था रहा था सक्त्ति का विस्तार और विस्तार की सक्ट्ट यह प्रसंद पे बनता है कि लेक किनारे की। बढ़ रही थी कुछ विलिग भी हो रही थी कुछ किनारे तक पहुच भी रही थी उसी क्रम को सक्ति का विस्तार और विस्तार की क्या कहा है सक्ति कहा है ठीक है इसके बाद आगे चली हैं उस भाग को तक पानी पानी था कि लहरे बाड़ उट रहे थी उचितिज तक क्या दिखाई दे रहा थाме पाने ली खई दिया रहा था फिर में सामने का चितिज हिंद मुहसागर की अपक्षा अधिक दूर और अधिक गहरा जान पड़ता था लगता था कि जो दूसरा के नारओ था ऍाwnyक सद्धीन मासागर की उस वहार को टुष चोंड़ के नहीं जब हम समुद्र को देखते हैं निहारते हैं तो ऐसा है लगता है कि जैसे समुद्र को उस और दूसरी और कोई किनारा नहीं है तीनों और की छितिस्त को आखों में समेटता मैं कुछ देर भूला रहा कि मैं मैं हूँ एक जीवित यक्ती दूर से आया एक यातरी एक दर्श के निक लेका खो गया था उस दर्श में पूरी दर्श से पिलीन हो गया था डूप गया था और कुछ समय के लिए उसने हो सवास को यह थे खुद को भी भूल चुगा था कि मैं कौन हूं क्या करने आया हूं कहां से आया कि उस द्रश की बीच में जैसे द्रश का एक हिस्सा बनकर खड़ा रहा बड़ी बड़ी चट्टानों के बीच एक छोटी सी चट्टान जब अपना होस हुआ तो देखा कि मेरे कि मे पानी ने अपना सर दिखा दिया था जैसे लेखक को होस्वाक्त देखा कि जिस चट्टान पर लेखक खड़ा हुआ है वह चट्टान भी पानी से घिर चुकी है खत्रा बढ़ गया है उस समय लेखक वहां से हडता है मेरा पूरा सरीर सीहर गया सीहर देखा काफना मैं ने फिर सामने की उमडते विस्तार पर डाली और पास के ठिखितरी में सूर्य धीरी धीरी नीची जा रहा था जो पस्चमी चिफितr Paulo सूर्य धीरी किया जा रहा था नेची अर्थार समझ गया है कि सूर्य चिप रहा था अस्त हो रहा था मैं सूर्यास की दिशा में चलने लगा है जिस दिशा में सूर्य अस्त होता है कौन सी दिशा होती है पस्चम दिशा उस दिशा की और लेखक चलने लगा क्यों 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 कि वह करीब बहुत नस्दी की से बहुत सुक्ष्मता से बह उचा टीला सोचा उस टीले पर जाकर सूर्यास से देखूँगा लेखक की तमन्ना थी सूर्यास देखने की तो लेखक ने सोचा कि उस टीले परेदी में चला जाओं तो वहां से मैं बहुत अच्छे से बहुत करीबी से नस्दीकी से ठीक है क्या देख सकता हूं मैं सूर्यास देख सकती। अब लेखर कुछ राश्टी के और चल देता है। यात्यों की कितनी टोलिया उस दिसा में जा रही थी। बहुत से लोग, बहुत से यात्री उस दिसा में जा रही थे। पस्टिन दिसा की और मेरे आगे कुछ मिस्णरी यूदियां, कुछ नोजवान लड़किय ति मिस्नरी यूदिया थी मॉक्स की समस्या पर क्या कर रही थी विचार रही थी लेखके आगे-आगे और हुँका एक मुख्य बिंदू था मॉक्स और मॉक्स की समस्या पर वो क्या कर रही थी चर्चा कर रही थी मैं उनके पीछे-पीछे चलने लगा चुपके से मॉक्स का क पीछे पीछे चलने लगा यू उनकी बातों में से कहीं रैसमय विसेस आक्ष्म पैदा करने वाले उनके युवा सरीवों में था और पीली रेद की प्रश्ट भूमी में उनके लबादों के हिंटे उए स्या सपेद रंग बंबुती आकरसक लगे रही थी देखी जो मोक्स का जो टोफिक था मोक्स का जो बिंदू था उससे ज्यादा रैसमय क्या लग रहा था उनका जो गठीला शरीव था ठीक है युवा जो अवस्ता थी वो सुंदर लग रही थी उसके साथी वोने जो कपड़े पैन रखे थे वस्तर धारन कर रखे थे लबाद अब नए बाद करता है वस्तर थी काले ओर सफेद वह बहुत ही आक्रसक लग रही थी से मोक्स का रहसे लेखको आक्रसक नहीं कर सका जितना उनके वस्तर आक्रसक कर रहे थे या उनका गठीला सरी सब्सक्राइब मौक्स का रैस अभी बीच में ही था कि लोग तीले पर पहुँच गए, यानि उच्छा तीला दिखाइ दे रहा था हो पहुच गई। पर बहुत से लोग थे पहले से लोग जवा थे एकत्रित थे आठ दस नव युगतियां छैसाथ नव युगत और दो तिन गांधी टोपी वाली व्यक्ति थे वे भी सायद सूरियास देख रहे थे गवर्नमेंट गैस्ट हाउस की जो बेरे थे साय करमचारी बेरे उन्हें सूरियास के समय क्या पिला रहे थे कोफी पिला रहे थे उनका कारी भार था उनकी जिम्मेदारी थी उन लोगों के वहां होने से सैंड हील बहुति क्या हो गया था रंगिन क्योंकि उन्होंने विबिन इस सुची के साथ सुदर रंगो का क्या पहना था रेसम पहना था तो इस प्रकार से आपने इस पेज गे माध्यम से आखरी च VOC को समझा, क्या समझा कि लेखक गौवा से कन्णिय कुमारी की यात्रा पर जाता है। जग गया कन्या कोमर जो सुनहरे सुर्योद और सुर्यास्ति क्या कई जाती है भूमी कई जाती है उसके बाद लेखक ने समुद्र की विस्तार को देखा असीम विस्तार एक कुबरी उचटान कर खड़े ओकर किस प्रकार से उसने जो चूरा भूनों की जाली बनती है वो भी देखी है सक्ति का विस्तार और विस्तार के सक्ति की से काग ये भी मैसुस किया है इसके बार लेकक सैंड हिल तक पहुंचा उस रेत के उंचे टीले तक जहां सिब है बहुती नजदी की से क्या देखना चाता था सूर्यास देखना चाता था तो आज कर रिता है काफी है ने नेक्स्ट क्लास में बताएंगे देलिवार.